तो बेटा Damodar Valley Corporation DVC ने फाइनल लिस्ट निकाल दी है document verification के लिए और सरप्राइजिंगली कट ऑफ बहुत कम गया है, एज लो एज 36.33 marks. चलो मैं आपको वेबसाइट पर दिखाता हूं। देखो ये DVC की वेबसाइट है। Of course it comes under the ministry of power, government of India. तो सरकारी नौकरी है DVC में। जब आप इसके करियर वाले टैब में जाएंगे, रिक्रूटमेंट के अंदर जाकर रिक्रूटमेंट नोटिस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से खुलकर आ जाएगा, है ना। यहां पर आप थोड़ा सा नीचे की तरफ जाओगे तो ये देखो, ये है important instruction and list of provisionally shortlisted candidates for document verification DV for executive trainees ETs in DVC through GATE 2023। Of course ये जो वैकेंसीज निकली थी ये GATE 2023 के थ्रू निकली थी, इसीलिए चांस काफी हाई है कि कम मार्क्स वालों का भी सिलेक्शन हो जाएगा। चलो ये वो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं, कट ऑफ की डिटेल्स है, जिन जिन का कॉल आया है document verification के लिए उनकी लिस्ट भी अटैच की गई है और इसकी डेट आप देख रहे हैं 28 जुलाई 2024 को ये पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट रिलीज हुआ है। तो आप अगर देखेंगे तो आपको दिखेगा आउट ऑफ 100 क्या क्या कट ऑफ गई है। और ये रही वो कट ऑफ बेटा जिसकी मैं बात कर रहा हूं। यहाँ पर पहले कॉलम में उन्होंने पोस्ट का नाम दिया है, दूसरे कॉलम में यूआर की कट ऑफ है, तीसरे कॉलम में ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर की कट ऑफ है, चौथे कॉलम में एससी की कट ऑफ है, पांचवें कॉलम में एसटी की कट ऑफ है और छठे कॉलम में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की कट ऑफ है। चलो मैं इसको ना आपको थोड़ा सा अलग से निकाल के सेपरेटली दिखाता हूं तो आपको थोड़ा अच्छे से आइडिया लगेगा। देखो यहां पर आप देख रहे होंगे कि मैकेनिकल के लिए जो जनरल की कट ऑफ गई है 55.67 मार्क्स गई है आउट ऑफ 100। इलेक्ट्रिकल के लिए 36.33 marks गई है out of 100। C and I के लिए 59.33, सिविल के लिए 58.84 और केमिकल के लिए 61, है ना। और देखो यार ये जनरल की कट ऑफ है, है ना। अकॉर्डिंगली आप OBC non creamy layer, SC, ST, EWS की कट ऑफ देख सकते हैं, है ना। तो मैकेनिकल में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए कट ऑफ 50 marks है, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए 51 marks है, एससी के लिए 38.33 marks है, एसटी के लिए 34.33 marks है। अब मैं थोड़ा सा और डिटेल में लेकर चलता हूं आपको मैकेनिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप देखोगे मैकेनिकल की जो टोटल सीट्स थी वो 59 सीट्स हैं, है ना। और इसके लिए उन्होंने 316, 316 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया है document verification के लिए। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर कितने मार्क्स रहे कि हमारे सिलेक्शन के चांसेस हैं। ओके, कट ऑफ तो उनकी मैकेनिकल के लिए जनरल कैटेगरी की 55.67 है, लेकिन सर कितने मार्क्स पर सिलेक्शन के चांसेस हैं, मैं इसका भी डिस्कशन कर लेता हूं। देखो बेटा ये GATE 2023 का डेटा है, है ना, और इस डेटा के अकॉर्डिंग 91 से 100 मार्क्स एक कैंडिडेट के थे, 81 से 90 11 कैंडिडेट्स के थे।
71 से 80 65 कैंडिडेट्स के थे, 61 से 73 75 कैंडिडेट्स के थे और इक्यावन से 60 के बीच में कितने थे? 111, एक हजार एक सौ उन्नीस कैंडिडेट्स थे। तो अगर इन्होंने fifty, fifty, uh, five point six seven last cut off रखे तो मतलब बच्चे की रैंक, वो जो लास्ट बच्चा होगा, लास्ट कैंडिडेट होगा, उसकी रैंक हजार के आसपास रही होगी। तो अब कितने मार्क्स वालों के ब्राइट चांस हैं बेटा? अगर आपके 63 मार्क्स हैं, बहुत हाई चांस है आपके सिलेक्शन के। और याद रखना यहाँ पर कोई भी इंटरव्यू नहीं है, डायरेक्ट आप अपने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करवाओ, जॉब ले लो। 62 मार्क्स, 319 रैंक, हाई चांस है। 61 पर भी सफिशिएंट चांस है, 377 रैंक आपकी है। इनफैक्ट मैं तो बोलूँगा 60 मार्क्स पर भी चांस है। तो जिनके भी मैकेनिकल में जनरल कैटेगरी के हो और 60 नंबर अगर आपके हैं तो बहुत अच्छे चांस हैं कि आपको DVC में जॉब मिल जाए। और मैं हमेशा यही बोलता हूं, है ना, देखो इस वीडियो को बनाने का मेन मोटिव मेरा ये है, जो लोग 2025 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, 2026 के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हैं, जो चीज मैं बार-बार बोलता हूं कि यार आपको 100 मार्क्स के लिए एम नहीं करना है, आपको 90 मार्क्स के लिए एम नहीं करना है। अगर आपके 70 नंबर के आसपास आते हैं यार, जो आप चाहोगे वो मिल जाएगा। इनफैक्ट 60 मार्क्स या उससे ज्यादा आते हैं तो भी आपके पास बहुत अच्छे चांस रहेंगे सिलेक्शन के लिए, आपको कुछ ना कुछ बढ़िया मिल जाएगा। अब ये आपके सामने है ना बेटा, मैकेनिकल में जिस बच्चे के 2023 में 60 मार्क्स रहे होंगे, आ, उसकी 453 रैंक थी, है ना। अब जाहिर सी बात है उससे आगे केवल 452 लोग हैं और बहुत सारे लोगों ने कहीं ना कहीं ज्वाइन कर लिया है, इसीलिए DVC वालों ने 55.67 तक बुलाए हैं, वन इस टू फाइव के रेशो में बुलाए। एंड I am telling you ना, जिसके 60 मार्क्स भी रहे होंगे, देखना आप जब फाइनल लिस्ट आएगी तो उसका भी सिलेक्शन हो गया होगा, काफी हाई चांस है। और मैंने आपको इससे पहले ही बताया था, ये देखो न्यूक्लियर पावर में मेरे बच्चे का जनरल कैटेगरी में 51 मार्क्स पर हुआ था, न्यूक्लियर पावर में मेरे बच्चे का जनरल कैटेगरी में 51.67 मार्क्स पर हुआ था, है ना। तो मेहनत करो, अभी भी आपके पास टाइम है। जो लोग 2025 के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हैं, आई एम टेलिंग यू, मेरी जिम्मेदारी है, I will take care of you. आ जाओ Unacademy प्लस पर, 6 महीने बढ़िया से मेहनत करो, जितना अपना बेस्ट दे सकते हो बेस्ट दो। And I am telling you, आप देखना 2025 का जब आप एग्जाम लिख कर आओगे, आपको खुद से फील होगा कि यार मैंने एक इनी-, अच्छा इनिशिएटिव लिया, अच्छा डिसीजन लिया कि GATE 2025 के लिए प्रिपरेशन करी। तो अगर आप जुड़ना चाह रहे हो, कल लास्ट डेट है ऑफर की, जहां पर आपको नेगेटन लगाने पर छह प्लस दो आठ महीने का सब्सक्रिप्शन मात्र 8,499 का मिल रहा है। जो लोग 2026-27 के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हैं, मैं बता रहा हूं इंडिया का most affordable subscription Unacademy plus पर अवेलेबल है। 18 महीने का सब्सक्रिप्शन आपको मिल रहा है मात्र ग्यारह हजार नौ सौ।
निन्यानवे का। और यार 2027 के लिए भी कोर्सेज स्टार्ट कर रहे हैं, 30 महीने का सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा मात्र 17,999 में। और मैं दावे के साथ बोल रहा हूं 2027 का सबसे कम कॉस्ट वाला, सबसे हाई क्वालिटी का बैच Unacademy पर अवेलेबल है। रे बाबा लगाओ निगेटन, आ जाओ प्लस पर। जैसे ही आप निगेटन लगाओगे आप मेरी पर्सनल गाइडेंस में आ जाओगे, उसके बाद आपकी सारी जिम्मेदारी मेरी है। तो आ जाओ प्लस पर, सी यू लाइव. और देखो मैं बार बार आपको इन वीडियोस के थ्रू यही बताना चाह रहा हूं कि आज की डेट में जिस तरीके से पेपर आ रहा है, 2023 का पेपर जिस तरीके से आया है, 2024 का पेपर जिस तरीके से आया है, अगर आप 60 नंबर, 65 नंबर, 70 नंबर लाते हो, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस। ठीक है, चलो लगाओ 10, आ जाओ Unacademy प्लस पर। Thank you so much, take care.